हेलो my YouTube families, कैसे हैं आप? घर में हम डेली काम करते हैं पर परेशान हो जाते हैं, बहुत से काम नहीं हो पाते। तो लहसुन छीलना तो एक बहुत ही मुश्किल टास्क है। आजकल अचार वगैरह बनाने की सीज़न चल रही है या साग वगैरह है तो हमें ढेर सारे लहसुन छीलने पड़ते हैं। तो चलिए आज हम बोतल से आपको बताएंगे, आप एकदम चुटकियों में थोड़ी ही देर में किलो किलो लहसुन छील सकते हैं। तो वीडियो में फ्रेंड्स बने रहिएगा, आगे चल के आपको बहुत सारे Kitchen tips देंगे जिसमें कांच के बर्तन जब उनके कलर वगैरह ख़राब हो जाते हैं यानी उनमें चमक ख़त्म हो जाती है तो कैसे हम साफ़ करें कि वो नए जैसे चमकने लगे या उनकी चमक वापस आ जाए बिना साबुन या सर्फ के या शैम्पू के। तो चलिए फ्रेंड, किस तरह से स्केल का यूज़ करके हम बर्तन को साफ़ करें। इस तरह की गहरी ग्लास जो है बोरोसिल की, काफ़ी गहरी, जहां हमारे हाथ तो पहुंचते ही नहीं, बहुत पतली होती है और उंगलियां भी नहीं पहुंचती। फ्रेंड्स, कुंदरू करेले की सब्जी हम बनाते हैं तो उसमें तेल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, तो तेल तो डालते ही हैं, उसके बाद उसका कैसे क्या हम यूज़ करें वो हम आगे चल के आपको बताएंगे, वीडियो में बने रहिएगा। फ्रेंड, इस तरह से थोड़ा सा हमने इसमें होल बना लिया ताकि हमारी जो स्केल है वो अच्छे से जा सके। स्केल तो मैंने डाल ही दिया फ्रेंड्स। अब थोड़ा सा सोडा डाल रहे हैं, हाफ टेबल स्पून, और थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा विनेगर भी आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं, पर मैंने सोचा सोडा और नमक दोनों क्लीनिंग एजेंट है, बहुत ज़्यादा गंदी हो तभी आप यूज़ कीजिए इस तरह से। और थोड़ा सा इसके अंदर पानी डाल दीजिए। ये ग्लास हमारी वॉश थी फ्रेंड, पर इसके अंदर जो थोड़ी सी दाग वगैरह पानी की वो पड़ गई थी। वो क्यों पड़ जाती है फ्रेंड्स, उसका भी हम बताते हैं निदान। लोग बर्तन तो धुल लेते हैं, उसके बाद उसे उल्टा करके छोड़ देते हैं। जहाँ जहाँ पानी की बूंदें अटकी रहती हैं वहाँ वहाँ जाके वो पूरी तरह से पानी का स्पॉट बन जाता है। अगर आपके पानी में फ्लोराइड की मात्रा ज़्यादा हो तो इस तरह से स्पॉट बन जाता है। इसलिए पानी जब आपका ख़राब हो या वैसे भी पानी के बर्तन अगर आप धो रहे हो कांच के स्पेशली, तो आगे और पीछे से उसे कॉटन कपड़े से अच्छे से वाइप कर दें, या तो स्पॉन्ज वाइप एक रखिए कपड़े वाइप करने के लिए, उससे कर दीजिए। देखिए एकदम नई सी ग्लास हो गई ना। ये 25 से 30 साल पुरानी ग्लास है फ्रेंड, मेरी बोरोसिल की सबसे पहला सेट है ये। और देखिए ये है, हमारे वर्कर्स पानी पीते हैं या चाय पीते हैं तो देखिए फ्रेंड्स वो धुल के रखते हैं। ये एरा की है, फिर भी इसकी कंडीशन देख लीजिए फ्रेंड। ये एरा के कप्स हैं, तो इनकी भी हालत कोई ज़्यादा ठीक तो नहीं है, थोड़ा सा हम आपको क्लीन करके बताएंगे। वैसे हमारे कप प्रॉपर क्लीन रहते हैं क्योंकि मैं इसका वीकली यूज़ ज़रूर कर लेती हूँ। तो मैं ज़्यादा सारे बर्तन जो रेगुलर यूज़ होते हैं उन्हें निकाल लेती हूँ। थोड़ा सा विनेगर, सोडा, नमक और थोड़ा सा सर्फ डाल के सारे बर्तन को एक साथ हम वॉश कर देते हैं। उसके बाद पोंछ के रख देते हैं ताकि हमारे कोई बर्तन गंदे ना हो। देखिए बिना सर्फ का इसे हम क्लीन किए हैं और उसके बाद पोंछे हैं। देखिए ये नया जैसा चमकने लगा। अगर बहुत ज़्यादा गंदे बर्तन हों तो इसे आप रख सकते हैं फ्रेंड्स इस तरह से। है ना बहुत सी मज़ेदार सी Kitchen tips. फ्रेंड्स आपको हमारी ये Kitchen tips कैसी लगी प्लीज़ शेयर कीजिएगा ताकि और लोगों को भी इसका फ़ायदा मिल सके। चाहे करेले बनाने हों, परवल या तो कुंदरू, तो तेल चाहिए। भुजिया सब्जी जब भी बना रहे हैं तो तेल हमने अगर अधिक डाला है या किसी भी सब्जी में गलती से भी, सब्जी को साइड कर दीजिए, थोड़े देर छोड़ दीजिए तो बीच में तेल आ जाएगा और सब्जी अपनी निकाल लीजिए। इस सब्जी का के तेल का इस्तेमाल आप अपनी तड़का देने में या दूसरी सब्ज़ी बनाने में कर सकते हैं। तो देखिए ये तड़के के लिए हमने गरम किया कढ़ाई थोड़ी, उसमें जीरा, करी पत्ता और थोड़ा सा मिर्च का चिली फ्लेक्स डालकर तेल गरम होते ही फिर हम सारी चीज़ों को डालने के बाद इसके अंदर दाल डाल देंगे। कैमरा हमने हाथ में लिया है तो थोड़ा सा हमारा कढ़ाई हिल रही है, तीसी दिख रही है क्योंकि कैमरा जो है हिल रहा है। फ्रेंड्स इस तरह से डाल के हम फिर अपनी टेस्टी सी दाल बना लेंगे। एक ही तेल में दो चीज़ों में इस्तेमाल कर ली। अब बहुत ही महत्वपूर्ण सी ये जो गांठें हैं हम तोड़ते हैं हाथ से तो टूटती नहीं है फ्रेंड। इस तरह से आप कोई भी हार्ड चीज़, पत्थर, बेलन या अपने पेस्टल, किसी भी चीज़ से लहसुन को तोड़ लीजिए। तोड़ने के बाद इसे फिर अब देखिए हम कैसे बोतल के अंदर डालेंगे। ये छोटी सी बोतल लिया है फ्रेंड्स और उसके ढक्कन को से हम ढेर सारे लहसुन छीलेंगे। तो लहसुन छीलने का एक तरीका है, लहसुन का आगे का पोर्शन हम इस तरह से लेंगे। छोटे-छोटे, बहुत छोटे-छोटे जवे हैं फ्रेंड्स। जब हम इनका यूज़ करते हैं तो हमारे नेल्स के अंदर घुस जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगती है, दर्द होता है, स्वेलिंग होता है। पर हमें खाना तो डेली बनाना ही होता है, तो इसे किस तरह से हम अच्छे से क्लीन करें। बहुत छोटे-छोटे देसी लहसुन है, विलायती लहसुन या चाइनीज़ लहसुन उतने ज़्यादा टेस्टी नहीं होते, उन्हें छिलना बहुत आसान होता है। फिर भी आप इस तरह से इसे छील लीजिए। इस तरह से आगे का पोर्शन जब आप काट लेंगे तो लहसुन के छिलके जो हैं आसानी से निकल जाएंगे।
फ्रेंड्स, आपको हमारी ये सारी Kitchen tips अगर ज़रा से भी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट टिप एंड ट्रिक्स के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं। Thanks for watching friends.